Hello everyone, today we will solve Hots of chapter number 8. So question number 1 is Medha depo-, uh, deposited 20% of her money in bank. After spending 20% of the remain, uh, remainder, she has 48,000 rupees left with her. How much did she originally have? Uh, let, uh, तो हमने यहाँ पे सबसे पहले सपोज कर लिया कि let original money be x rupees. तो हमने मान लिया कि ओरिजिनल मनी उसके पास एक्स रुपीज़ थी अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। तो उसने क्या किया, एक्स रुपीज़ में से एक्स का 20% जो है उसने बैंक में डिपॉजिट कर दिया। एक्स में से एक्स का 20% बैंक में डिपॉजिट किया और जो बचा हुआ था यानी एक्स माइनस एक्स का 20% जो बचा, ये, ये बचा हुआ था उसका 20% उसने खर्च कर दिया। तो उसके पास कितने बचे, 48,000, तो इसके इक्वल आएंगे। ओके, तो after solving we get x minus x into 20% can be written as 20 upon 100। Okay, now minus x minus x into twenty upon hundred, क्योंकि परसेंट को हम यहाँ पे अपॉन हंड्रेड लिखेंगे तो इधर भी ट्वेंटी अपॉन हंड्रेड ही हो जाएगा, is equal to 48,000। तो एक्स माइनस, अब यहाँ देखिए ट्वेंटी वन जा ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव जा वन हंड्रेड, तो it will be x one जा एक्स अपॉन फाइव, यहाँ पे भी यही हो जाएगा x minus x upon five, और ये ट्वेंटी वन जा ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव जा हंड्रेड, तो it, it will be one upon five which is equal to 48,000। Now, uh, solve करेंगे इन दोनों को हम, तो फाइव वन जा फाइव, फाइव, uh, फाइव को एक्स में मल्टीप्लाई करेंगे तो five x minus one x, ये हो जाएगा हमारा फोर एक्स अपॉन फाइव। ऐसे ही ये ब्रैकेट के अंदर जो है इस, ये भी हमारा फोर एक्स अपॉन फाइव हो जाएगा into one upon five which is equal to 48,000। तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं यहाँ पे दो टर्म है, इन दोनों टर्म से में हम four x upon five common ले लेंगे तो हमारे पास बचता है, इसमें कुछ नहीं बचता तो इसमें वन लिखेंगे और इसमें बचता है one upon five which is equal to 48,000। इसे सोल्व करेंगे तो it will be five one five minus one four upon five which is equal to 48,000। अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि फोर फोर जा sixteen x upon twenty five is equal to forty eight thousand. Twenty five multiply में जाएगा जब हम, और सिक्सटीन हमारा डिवाइड, डिवीजन में जाएगा जब ट्रांसपोज करेंगे तो ट्र-, ट्रांसपोज करने के बाद हमारा हो जाएगा 48,000 इंटू ट्वेंटी फाइव अपॉन सिक्सटीन, और जब हम सिक्सटीन से इसे कैंसिल करेंगे 48,000 को तो it will be 3,000 into twenty five. When we multiply these two we have 75,000 rupees. तो जो उसके पास ओरिजिनल मनी थी वो 75,000 रुपीज़ थी। ये तो हुआ आपका लॉन्ग मेथड। शॉर्ट मेथड से आप इसे करना चाहते हैं तो इस तरह से करेंगे। मान के चलिए हमारा प्रिंसिपल यहाँ पे जो ओरिजिनल मनी है वो एक्स है, तो 20% उसने खर्च कर दिया तो उसके पास बचे 80%, तो 80% को हम लिखेंगे एट्टी अपॉन हंड्रेड। फिर उसने बाद में फिर से 20% खर्च किए तो उसके पास फिर से 80% बचेंगे तो it is eighty upon hundred which is equal to 48,000। ठीक है, ये शॉर्ट ट्रिक मैं आपको बता रहा हूँ, शॉर्ट, अ, तरीका बता रहा हूँ इसे करने का। तो 48,000 इंटू हंड्रेड यहाँ पे मल्टीप्लाई में जाएगा और 100 दूसरा 100 भी अपॉन एट्टी इंटू एट्टी। तो here you can see कि zero will be cancel out by zero and zero will be cancel out by zero. And अगर 8 से 480 को हम कैंसिल करेंगे तो it will be सिक्सटी, और यहाँ पे देखिए, अ, ये बचता है हमारे पास sixty into hundred into hundred upon eight. Okay, now अगर हम, अ, फोर से मल्ट-, अ, डिवाइड करते हैं इसे, ये आ जाएगा टू, और ये फोर से डिवाइड करने पे आ जाएगा फिफ्टीन। टू से डिवाइड करेंगे हंड्रेड को तो ये आ जाएगा फिफ्टी, तो ये मल्टीप्लाई करेंगे अब, ये देखिए ये तो हो जाएगा फाइव थाउजेंड और ये हो जाएगा फिफ्टीन, और फिफ्टीन को जब फाइव थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा सेवेंटी फाइव थाउजेंड। तो इस तरह से भी आप लोग कर सकते हैं इस क्वेश्चन को। Now move to question number two. If Mohan's income is twenty five percent more than Raman's income, then by what percent is Raman's income less than Mohan's income. तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, हमने सबसे पहले यहाँ पे अज्यूम किया let Raman's income be X hundred rupees. यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ हमने रमन की इनकम मान ली, तो मोहन की इनकम रमन की इनकम से ट्वेंटी फाइव परसेंट ज़्यादा है, तो हंड्रेड में हम हंड्रेड का ट्वेंटी फाइव परसेंट और ऐड कर लेंगे, तो आफ्टर एडिंग ये हमारा हो जाएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव rupees. जो मोहन की इनकम हो जाएगी वो वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव rupees हो जाएगी, जबकि रमन की इनकम कितनी है, हंड्रेड रुपीज़ है। ठीक है, दोनों का डिफरेंस हम देखते हैं तो वन ट्वेंटी फाइव में से हंड्रेड माइनस करेंगे तो ये ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का डिफरेंस है दोनों में, तो डिफरेंस का परसेंट कितना होगा, तो ये होगा डिफरेंस इंटू हंड्रेड अपॉन। अब हमें मोहन की इनकम से उसे कंपेयर करना है रमन की इनकम को, तो मोहन की इनकम हम एज डिनोमिनेटर लिखेंगे यहाँ पे, ठीक है, उसे ही बेस लेंगे हम यहाँ पे। तो डिफरेंस ट्वेंटी फाइव है इंटू हंड्रेड और मोहन की इनकम कितनी है वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। तो after solving it will be hundred upon five, it means twenty percent. तो जो, अ, क्वेश्चन था वो ये था कि by what percent Raman's income is less than Mohan's income, तो रमन की इनकम मोहन की इनकम से ट्वेंटी परसेंट कम होगी। Okay, now move to question number three, that is a person preparing medicine wants to convert fifteen percent alcohol solution into thirty two percent alcohol solution. Find how much pure alcohol, uh, should be mix with four hundred M L of fifteen percent alcohol solution to obtain it. तो here you can see कि जो क्वांटिटी है अल्कोहल की वो कितनी है, फोर हंड्रेड एम एल का फिफ्टीन परसेंट है, तो फोर हंड्रेड एम एल का फिफ्टीन परसेंट हमारा हो जाएगा सिक्सटी एम एल। ठीक है, ये अल्कोहल की क्वांटिटी है, और जो क्वांटिटी है अल्कोहल सॉल्यूशन की वो फोर हंड्रेड एम एल है। अब हमने मान लिया कि हमने, अ, एक्स एम एल जो है अल्कोहल उसमें मिक्स कर दिया, तो जब अल्कोहल मिक्स करेंगे तो वो सिक्स, इसमें अल्कोहल में भी मिक्स होगा, सिक्सटी प्लस एक्स होगा, और क्वांटिटी जो अल्कोहल सॉल्यूशन की होगी, होगी वो भी प्लस एक्स बढ़ जाएगी, तो वो भी एक्स उसमें भी ऐड होगा। Okay, so the, uh, the new, uh, quantity of alcohol कितनी हो जाएगी, सिक्सटी में एक्स को ऐड कर लेंगे तो sixty plus X M L हो जाएगी, and new quantity of, uh, alcohol solution वो कितनी हो जाएगी, फोर हंड्रेड में एक्स को ऐड करेंगे तो फोर हंड्रेड प्लस एक्स हो जाएगी। सो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन ये क्या दिया था कि, uh, uh, जो, uh, ये है ये थर्टी टू परसेंट है। अब नया जो अल्कोहल की पर, जो अल्कोहल सॉल्यूशन में अल्कोहल है वो टोटल का थर्टी टू परसेंट है, ठीक है, तो परसेंट का हमें पता है किस तरह से फाइंड करते हैं। जो अल्कोहल है वो यहाँ पे रखेंगे इंटू हंड्रेड, और जो अल्कोहल सॉल्यूशन है उसकी क्वांटिटी यहाँ पे डिनोमिनेटर के रूप में रखेंगे, बेस के रूप में रखेंगे, और जो किसके इक्वल है, थर्टी टू के इक्वल है। यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, हंड्रेड को अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे, हंड्रेड को सिक्सटी के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो it will be six thousand, और हंड्रेड को एक्स के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो it will be hundred x. अब ये फोर हंड्रेड प्लस एक्स को इधर ले जाएंगे तो ये मल्टीप्लिकेशन में जाएगा, और थर्टी टू को जब फोर हंड्रेड के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा ट्वेल्व थाउजेंड एट हंड्रेड, और जब थर्टी टू को एक्स के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो it will be thirty two x. अब एक्स वाले जो भी हमारे वेरिएबल्स हैं उन्हें, जो भी एक्स वाले टर्म्स हैं हमारे उन्हें एक साथ ले लेंगे, एक ही साइड ले लेंगे। तो थर्टी टू एक्स को इधर लाएंगे तो ये माइनस में आएगा, तो it will be hundred x minus thirty two x. और सिक्स थाउजेंड को जब राइट हैंड साइड ले जाएंगे तो it will be negative, क्योंकि यहाँ पे पॉजिटिव है तो माइनस में आ जाएगा इधर। तो जब हंड्रेड एक्स में से थर्टी टू एक्स माइनस करेंगे तो it will be sixty eight x, और जब ट्वेल्व थाउजेंड एट हंड्रेड में से सिक्स थाउजेंड माइनस करेंगे तो it will be six, sixty eight hundred, और we can say six thousand eight hundred. अब ये सिक्सटी एट यहाँ मल्टीप्लिकेशन में तो इधर डिवीजन में जाएगा, तो जब सिक्सटी एट हंड्रेड को हम सिक्सटी एट से डिवाइड करेंगे तो it will be hundred M L. तो यानी कि हंड्रेड एम एल जो है सो, अ, हमें यहाँ पे अल्कोहल मिक्स करनी होगी, pure alcohol. Okay, alcohol solution जो है हमारा, जो अल्कोहल है उसके थर्टी टू परसेंट करने के लिए हमें हंड्रेड एम एल मिक्स करनी होगी। तो यहाँ पे देखते हैं question number four, A manufacturer sells an item to an agency at a profit of 25%. The agency sells the item to a shopkeeper at 10% profit and shopkeeper sells the item at a profit of 20% if SP, it means selling price of item is 594 rupees. Find manufacturing price. So here you can see, let manufacturing price be X rupees. जो मैन्युफैक्चरिंग, जो स्टार्टिंग का जो उसका प्राइस है वो हमने एक्स मान लिया। अब देखिए यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे सबसे पहले वाला जो है, जो मैन्युफैक्चरर है वो 25% का प्रॉफिट ले रहा है, तो जो प्रॉफिट है वो 100 में प्लस कर देते हैं हम, अपॉन 100, यानी 100 प्लस 25 यहाँ पे हो जाएगा अपॉन 100। और दूसरे वाला जो है वो 10% का प्रॉफिट ले रहा है तो 100 प्लस 10 हो जाएगा अपॉन 100। और तीसरे वाला जो प्रॉफिट ले रहा है वो 20% का प्रॉफिट ले रहा है तो it will be 100 plus 20 upon 100 which is equal to 594। तो 100 plus 25 will be 125, 100 plus 10 will be 110 and 100 plus 20 will be 120। Okay, तो यहाँ पे आप लोग देखते हैं, ट्वेंटी फाइव फाइव जा one twenty five and twenty five four जा हंड्रेड, जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा एंड ट्वेंटी सिक्स जा वन ट्वेंटी एंड ट्वेंटी फाइव जा वन हंड्रेड। तो ये हमारा हो जाएगा five upon four, eleven upon ten, six upon five which is equal to five hundred ninety four. ये सभी एक्स के साथ है यहाँ पे। अभी देखिए, यहाँ पे देखिए टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, कैंसिल आउट कर सकते हैं और फाइव से फाइव कैंसिल आउट हो जाएगा, तो हमारे पास बचता है इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री एंड टू टेन जा twenty. Now we have to transpose twenty, तो it will be in multiplication and thirty three will be in division. तो जब हम 594 को 33 से डिवाइड करेंगे तो डिवाइड करने के बाद हमारे पास जो आएगा ये 18 आ जाएगा।
Eighteen into twenty. Now we have to multiply eighteen by twenty. तो 18 और 20 को मल्टीप्लाई करने के बाद जो आंसर आएगा वो आएगा थ्री हंड्रेड सिक्सटी रुपीज़। यानी कि जो मैन्युफैक्चरिंग प्राइस थे वो थ्री हंड्रेड सिक्सटी रुपीज़ थे, जो अब जाके, अ, फाइव हंड्रेड नाइन्टी फोर रुपीज़ हो चुके हैं। So students, I hope you have understood everything. Still you face any problem, you can ask me. Thank you very much.